हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस Take Care चैनल में। हम में से अधिकतर लोग चाय पीने के आदी होते हैं, कुछ बेड टी के रूप में, कुछ नाश्ते के साथ, तो कुछ इवनिंग स्नैक्स के साथ या बहुत से टाइमों में। दोस्तों, आज का मेरा वीडियो इस टॉपिक पे है कि हमें नाश्ते के साथ चाय कभी भी भूल के नहीं पीना चाहिए। उसके पीछे क्या कारण है वो आज मैं अपने इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए फ्रेंड, यहीं से स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को। तो मेरे साथ वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा और वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना ना भूलिएगा, क्योंकि आप और आप में से कई लोग नाश्ते के साथ चाय जरूर लेते होंगे। हमें नाश्ते के साथ कभी भी भूल के भी चाय नहीं लेना चाहिए। तो चलिए जानते हैं इसके पीछे की वजह को। दोस्तों, चाय में टैनिन उपस्थित होता है जो कि भोजन में उपस्थित प्रोटीन और आयरन को एब्जॉर्ब करने की क्षमता रखता है। इसलिए जब भी हम अगर चाय के साथ कोई भी भोजन ग्रहण करते हैं या नाश्ता लेते हैं तो वो भोजन में उपस्थित प्रोटीन और आयरन को एब्जॉर्ब कर लेता है, जिससे हमारे शरीर में पोषक तत्वों की कमी बन जाती है। और जब हम दोनों साथ में ग्रहण करते हैं तो हमारा पाचन भी सही से नहीं हो पाता, जिससे पाचन संबंधी और स्वास्थ्य संबंधी बहुत सी समस्याएँ उत्पन्न होने लगती हैं या बढ़ने लग जाती हैं।
क्योंकि चाय की पत्ती का नेचर अम्लीय होता है और पाचन प्रक्रिया को पूरी तरह से प्रभावित करता है। यदि आप भोजन में प्रोटीन का सेवन करते हैं तो चाय से निकलने वाला एसिड प्रोटीन की मात्रा को सख्त कर देता है, जिससे पाचन प्रक्रिया का होना भी मुश्किल हो जाता है। इसलिए भोजन के तुरंत बाद भी चाय पीना भी शरीर द्वारा आयरन के अवशोषण में हस्तक्षेप करता है। भोजन से एक घंटे पहले और एक घंटे बाद चाय पीने से ज़रूर बचें। हम अधिकतर नाश्ते में या तो अंडे या तो हरी सब्जियाँ या तो स्प्राउट्स लेते हैं या अंकुरित चना वगैरह। उसमें इन सब में बहुत मात्रा में आयरन, प्रोटीन सभी चीज़ पाया जाता है। तो अगर हम नाश्ते के साथ चाय पीते हैं तो वो बुरी तरह से इफ़ेक्ट ज़रूर डालता है।
दोस्तों, आपने चाय के साथ अधिकतर पकौड़े की डिमांड तो ज़रूर की होगी और पकौड़े वो भी पालक के हों तो वो बहुत ही अच्छे लगते हैं। लेकिन अगर आप भी चाय के साथ पालक के पकौड़े खाते हो तो आज से ही उसको ब्रेक लगा दीजिएगा, क्योंकि पालक में भरपूर मात्रा में आयरन उपस्थित होता है और जब हम चाय के साथ पालक के पकौड़े खाते हैं तो वो आयरन हमारे शरीर में ठीक से एब्जॉर्ब नहीं हो पाता, क्योंकि चाय के साथ पालक के पकौड़े लेने से चाय आयरन को एब्जॉर्ब कर लेता है और जिससे हमारे पाचन में भी बहुत बड़ी समस्या आ सकती है। इसलिए आप अगर चाय के साथ पकौड़े खाते हो या कोई भी तली भुनी चीज़ लेते हो तो उसे आज से ही रोक दीजिए। दोस्तों, बात छोटी सी है मगर बहुत काम की है, आप उसे ज़रूर सोचिएगा और हो सके तो अपने नाश्ते के साथ चाय कभी मत लीजिएगा। ओके फ्रेंड, I hope आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो इसे अपने दोस्तों तक ज़रूर पहुंचाइए और अपने सुझाव भी मेरे साथ शेयर करिएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you for watching my video. Bye bye, take care.